नमस्कार। नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, आज हमें काव्य प्रयोजन या काव्य के उद्देश्य का परिचय देखना है। पाठ्यक्रम में काव्य के प्रयोजन या काव्य के उद्देश्य का सामान्य परिचय इस तरह उल्लेख हुआ है। काव्य के प्रयोजन या काव्य लिखने के प्रयोजन क्या है, यह आज हमें समझना है। कवयतीति काव्यम अथवा कवनीयम काव्यम, इसका तात्पर्य है काव्य कवि का कर्म है और कर्म जिस प्रकार बिना कारण नहीं होता, उसी प्रकार कर्म बिना प्रयोजन नहीं हो सकता। काव्य यदि कवि कर्म है, काव्य यदि कवि कर्म है तो उस कर्म के भी कुछ प्रयोजन होना चाहिए। साहित्य के अंतर्गत प्रयोजन इस शब्द का प्रयोग फल से लगाया गया है। इस दृष्टि से काव्य प्रयोजन का अभ्यास काव्य फल का अभ्यास है। प्रयोजन के बिना वस्तु नहीं होती। प्रयोजन का संबंध वस्तु की आंतरिक प्रेरणा से है। मूलग्रामी मूलगामी प्रेरणा ही काव्य प्रयोजन है। हमारे भारतीय काव्यशास्त्र में काव्य प्रयोजन पर अनेक विद्वानों ने विचार व्यक्त किए हैं। भारतीय काव्यशास्त्र में काव्य प्रयोजन प्रयोजनों का बहुत ही सूक्ष्मता से अध्ययन किया गया है। यह हम कवि को केंद्र बिंदु माने तो काव्य के यहाँ आंतरिक और बाह्य दो प्रयोजन हो जाते हैं। इस प्रकार जब कवि काव्य लिखता है तो उसके सामने काव्य लिखने के दो प्रयोजन होते हैं, एक लौकिक प्रयोजन और दो अलौकिक प्रयोजन। लौकिक प्रयोजन कवि से संबंधित होते हैं तो अलौकिक प्रयोजन ईश्वर या इस संसार से संबंधित होते हैं। इस संबंध में संस्कृत आचार्य भामह का कथन महत्वपूर्ण है। वह कहते हैं, धर्मार्थ काम मोक्षेषु विचक्षणम कलासु च करोति कीर्ति प्रीति च साधु काव्य निबंधन, अर्थात धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष की प्राप्ति और कलाओं से कुशलता प्राप्त करना, कीर्ति और प्रेम का अर्जन करना काव्य से संभव होता है। यह आचार्य भामह ने धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष इन चार पुरुषार्थ को काव्य का प्रयोजन माना है। किंतु काव्य के प्रयोजनों का बहुत ही सूक्ष्मता से विश्लेषण हमें आगे दिखाई देता है। आचार्य भामह के बाद, आचार्य भामह से पहले यहाँ इतना प्रयोजनों पर विचार या विश्लेषण नहीं हुआ, लेकिन तो भी हमें संस्कृत काव्यशास्त्र के आद्य आचार्य आचार्य भरत मुनि के नाट्यशास्त्र में धर्म, यश, आयु, हितोपदेश, जनहित आदि उन्होंने नाट्यशास्त्र में नाट्य के प्रयोजन बताए थे। लेकिन आगे चलकर काव्य प्रयोजनों पर यहाँ चार पुरुषार्थों चार पुरुषार्थों के आधार पर यह आचार्य भामह ने यहाँ अपने विचार रखे हैं। लेकिन उसी के आगे यहाँ आचार्य वामन, आचार्य रुद्रट, आचार्य आनंदवर्धन, इन्होंने भी काव्य पर अपने विचार व्यक्त किए हैं, काव्य प्रयोजन पर। यहाँ आचार्य वामन ने प्रीति और कीर्ति को महत्व दिया है, तो आचार्य रुद्रट ने धन, यश, धन प्राप्ति, विपत्ति नाश, अलौकिक आनंद या धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष को महत्व दिया है। आचार्य आनंदवर्धन ने आचार्य आनंदवर्धन ने या प्रीति को काव्य का मुख्य प्रयोजन माना है। लेकिन उनके बाद आचार्य मम्मट ने अपने काव्य प्रकाश ग्रंथ में अपने काव्य प्रकाश ग्रंथ में यहाँ बड़ी ही सूक्ष्मता से यहाँ काव्य प्रयोजन पर अपने जो विचार हैं वो व्यक्त किए हैं। वह कहते हैं, काव्यम यशसार्थ कृते व्यवहार विदे शिवतेरेक्षते सद्यः परनिवृत्तयः कांता सम्मितो उपदेश कांता सम्मितो तयो उपदेशुजे। अर्थात सद्य का मतलब है यहाँ वर्तमान। तो यहाँ हमें काव्य के जो प्रयोजन है आचार्य मम्मट के माध्यम से इस प्रकार दिखाई देते हैं कि काव्य से यश प्राप्ति होती है, काव्य से अर्थ मिलता है, काव्य से व्यवहार ज्ञान होता है, काव्य से अमंगल का नाश होता है, या काव्य से तुरंत लोक आर्जित आनंद मिलता है और कांता या पत्नी के समान, कांता या पत्नी के समान जो उपदेश है वह मिलता है। कारण कांता के समान मधुर प्रिय लगने वाला उपदेश भी काव्य से मिलता है। काव्य के माध्यम से आई हुई शिक्षा हृदय पर प्रभाव डालती है और भुलाई नहीं जा सकती। इसलिए यहाँ वैयक्तिक और सामाजिक, लौकिक और अलौकिक सभी प्रयोजनों का संकेत आचार्य मम्मट के इस परिभाषा में मिल जाता है। वे काव्य प्रयोजन के सूत्र में निम्नलिखित निम्नांकित विशेषताएं या हमारे सामने रखते हैं। वह कहते हैं कि काव्य से हमें यश प्राप्ति होती है, काव्य से हमें अर्थ प्राप्ति होती है, काव्य से हमें व्यवहार का ज्ञान होता है, काव्य से अमंगल की निवृत्ति या रक्षा होती है, काव्य से आनंद प्राप्ति होती है और काव्य से कांता सम्मित जो उपदेश है वह मिलता है। इस प्रकार आचार्य मम्मट ने काव्य के ये जो प्रयोजन बताए हैं, इन्हें ही काव्यशास्त्र के अगले आचार्य या परवर्ती आचार्यों ने निर्धारित कर काव्य के प्रयोजन इस प्रकार भारतीय दृष्टि से छह माने हैं। तो पहला जो प्रयोजन है वह आप लोगों के सामने है कि कवि काव्य किस लिए लिखता है, काव्य लिखने का प्रयोजन प्रयोजन क्या है। उस दृष्टि से यहाँ आचार्य मम्मट ने पहला प्रयोजन दिया है कि काव्य प्रयोजन यश प्राप्ति के लिए होता है। तो काव्य प्रयोजन यश प्राप्ति के लिए कैसे होता है यह हमें समझना है। यह काव्य का प्रयोजन कवि की दृष्टि से वैयक्तिक प्रयोजन है। इसमें प्रत्येक कवि यश प्राप्त करना चाहता है। प्रत्येक महान कवि ने कीर्ति प्राप्त की है। यानी कोई भी कार्य करने करने के पीछे को, कोई भी व्यक्ति अपनी सफलता चाहता है, उस कार्य में वह सफल होना चाहता है और ऐसी सफलता के लिए वह कर्म करता है, प्रयास करता है। इसी तरह कवि भी अपने काव्य के माध्यम से सफलता हासिल करना चाहता है, जीवन में अपनी जो कीर्ति है वो बढ़ाना चाहता है। ऐसी कीर्ति बढ़ाने के लिए वह काव्य का सृजन करता है। हमारे भारतीय साहित्य में महाकवि कालिदास, अंग्रेजी के वर्ड्सवर्थ तथा नाटककार शेक्सपियर, मराठी साहित्य में मोरोपंत, कवि तांबे, इसी प्रकार हिंदी के कवि तुलसीदास, कवि सूरदास, आधुनिक कवियों में यहाँ जैसे जयशंकर प्रसाद, महादेवी वर्मा, कवि सुमित्रानंदन पंत, कवि महाकवि निराला। तो इन कवियों ने जो कीर्ति प्राप्त की है, यहाँ उनका धन प्राप्त करना ये उद्देश्य नहीं है, ये प्रयोजन नहीं है। तो उन्होंने अपना जो नाम है, अपनी जो कीर्ति है, अपना जो यश है, वो प्राप्त किया है। काव्य सृजन, उत्कृष्ट काव्य सृजन कर उन्होंने इस प्रकार कीर्ति हासिल की है। ऐसे महान कवि को अपनी कीर्ति प्राप्त होती है। तो आज भी वह नहीं है तो उनकी रचनाएं कालजयी हैं और कालजयी रचनाओं के माध्यम से कवि भी अपना नाम अमर कर लेता है। ऐसे कवि को आजीवन जो यश प्राप्ति है वह आजीवन यश प्राप्ति यहाँ मिल जाती है और भविष्य में भी उसके जो रचना है वो कालजयी बन जाती हैं और कालजयी रचनाओं के माध्यम से हम उस महान कवि को बार बार या दोहराते हैं। जैसे महाकवि वाल्मीकि से लेकर आज तक जितने भी महाकवि हुए हैं उन कवियों को हम मानते हैं, उनके उपदेश लेते हैं, उनके जो रचनाएं हैं वो रचनाएं आज भी प्रासंगिक तौर पर यहाँ हमें जो सुख या दुख कम करने का, हमें आनंद देने का, हमें प्रेरणा देने का, हमें उपदेश देने का कार्य करती हैं। ऐसे महान कवि का निर्माण यहाँ जो होता है वह इस प्राप्ति से होता है, वो इस प्राप्त करते हैं। अगला जो काव्य का प्रयोजन है वह है अर्थ प्राप्ति या काव्य काव्य प्रयोजन अर्थ प्राप्ति के लिए। अर्थ का मतलब धन, यानी कोई मनुष्य श्रम करता है, परिश्रम करता है, कुछ कार्य करता है, उस कार्य के पीछे उसकी अपेक्षा होती है कि उससे मुझे कुछ आमदनी हो जाए, कुछ आय मिल जाए। इस आय के लिए का मतलब होता है कि वह भी जीवन में यहाँ जो कुछ अपेक्षाएं रखता है या व्यवहार में उसे कुछ खरीदना होता है, उसे कुछ प्राप्त करना होता है, उस समय धन की आवश्यकता होती है। बिना धन के वह इस संसार में, इस व्यवहार में रह नहीं सकता। ऐसे समय उसे अर्थ प्राप्ति की ज़रूरत होती है, अपने कार्य के माध्यम से अर्थ प्राप्ति की ज़रूरत होती है। तो आज हम देखते हैं कि अनेक ऐसे साहित्यकार हैं, उन्होंने यहाँ साहित्य के माध्यम से बहुत अर्थ प्राप्ति की है। तो प्राचीन काल से हमें दिखाई देता है कि कवि कभी कभी अर्थ प्राप्ति के लिए भी काव्य का सृजन करता है, लेकिन कवि की दृष्टि से ये गौण प्रयोजन है, इतना महत्वपूर्ण ये प्रयोजन नहीं है। श्रेष्ठ कवि के लिए अर्थ प्राप्ति गौण होती है। जो महाकवि होते हैं वे धन प्राप्ति करने के लिए काव्य नहीं लिखते, उन्हें अपने आप धन प्राप्त हो जाता है, क्योंकि उनकी कीर्ति इतनी होती है कि अपने आप उन्हें धन मिल जाता है, कीर्ति मिल जाती है। साहित्य के इतिहास में धन प्राप्ति के असंख्य उदाहरण मिलते हैं। सभी राजाओं के दरबारों में कवित्व करने वाले कवि थे, उन्हें अपने काव्य पर यहाँ जो पुरस्कार हैं वह पुरस्कार मिल जाता था या बड़ी राशि मिल जाती थी। जैसे कवि रहीम खान खाना है, उसी प्रकार कवि भूषण हैं, कवि बिहारी हैं, ऐसे अनेक कवि थे, दरबारी कवि थे और वो दरबारों में रहकर, राज दरबारों में रहकर राजाओं की प्रशंसा करते थे, राजाओं का गुणगान करते थे, राजा, राजाओं के आश्रम में रहते थे और उन्हें धन प्राप्ति हो जाती थी। आप लोगों को मालूम है कि कवि बिहारी को यहाँ कई गांव यहाँ काव्य की कृति को लेकर या काव्य के महत्व को लेकर दान दिए गए थे। तो ऐसे उसी प्रकार कवि रहीम खान खाना ने या कवि बिहारी को इतने असरफिया, उस समय के जो चलन था, इतने असरफिया उन्हें दान दे दी थी कि कहा जाता है कि उसमें वो ढक गए थे। तो इतना बड़ा जो दान है, धन है, वो दान धन भी कभी-कभी विपुल धन या किसी कवि को उसके काव्य पर मिल जाता है, उसके उत्कृष्ट काव्य पर मिल जाता है। तो ऐसे उत्कृष्ट काव्य रचने वाले जो कवि हैं, उन कवियों को इस प्रकार या अपने आप धन मिल जाता है। लेकिन कुछ ऐसे भी होते हैं, उन्हें जीवन निर्वाह के लिए यहाँ धन की आवश्यकता होती है और वह रचनाएं लिखकर धन प्राप्ति चाहते हैं। तो ऐसे धन प्राप्ति के लिए कवि काव्य लिखता है। और ऐसे कवि हिंदी साहित्य में, जैसे हम कवि बिहारी का यह जो नाम है यह सुन चुके हैं, तो ऐसे कवि बिहारी ने राजा जयसिंह, जयपुर के राजा जयसिंह के द्वारा प्रत्येक दोहे के लिए एक सोने की मुद्रा प्राप्त की थी। शिवाजी महाराज ने हिंदी के कवि भूषण को उनके वजन के बराबर सोना दान दिया था। अंग्रेजी साहित्य के लेखक चार्ल्स डिकन्सन ने अपना कर्ज चुकाने के लिए उपन्यास लिखे थे। इस तरह अर्थ प्राप्ति कवि की दृष्टि से अपने आप हो जाती है। तो यह अर्थ प्राप्ति की दृष्टि से कवि कभी-कभी काव्य लिखता है या कभी-कभी कर्म करने के बाद, कार्य करने के बाद उन्हें इस प्रकार की अब अर्थ प्राप्ति हो जाती है। और ऐसे उदाहरण आज तक चले आए हैं। आज भी कुछ उत्कृष्ट साहित्य लिखने वाले कवियों को पुरस्कार मिल जाते हैं। जैसे अपने भारत में साहित्य अकादमी है, ज्ञानपीठ पुरस्कार है, तो ऐसे पुरस्कारों से भी लेखकों को धन मिल जाता है। कुछ ऐसे कवि हैं या साहित्यकार हैं, वह सिर्फ धन प्राप्त करने के लिए लिखते हैं। जैसे सिनेमा के लिए कथा लिखने वाले, पटकथा लिखने वाले जो लेखक हैं, उन्हें भी धन प्राप्ति होती है। ऐसे कुछ धन प्राप्त करने वाले जो लेखक हैं, जैसे राही मासूम रजा हैं, जिन्होंने महाभारत के लिए संवाद लिखे, महाभारत सीरियल के लिए जो संवाद है या पटकथा हैं वो लिखी। उसी प्रकार श्याम मनोहर जोशी, ये भी लेखक है, उन्होंने अनेक सिनेमाओं के लिए जो पटकथाएं हैं, संवाद हैं वो लिखे और उनके माध्यम से उन्हें करोड़ों रुपए का जो धन है या आमदनी है, वो आमदनी हुई। इस प्रकार के कई उदाहरण हमें संसार में दिखाई देते हैं। आज चेतन भगत के माध्यम से आप जानते हैं कि उनकी रचना को यहाँ पढ़ने के लिए कितने लोग लालायित हो जाते हैं और उनकी रचनाएँ खरीदने के लिए या लोग आगे आ, आ जाते हैं और उस रचना उन रचनाओं के माध्यम से उन्हें जो आमदनी होती है उसकी चर्चा आज संसार में है। तो ऐसे अनेक लेखक यहाँ अपने आप अर्थ प्राप्ति करते हैं। कुछ उनका मुख्य उद्देश्य बन जाता है कि मुझे इससे अर्थ प्राप्ति ही होनी चाहिए। ऐसे दो आधार हमें अर्थ प्राप्ति की दृष्टि से दिखाई देते हैं। अगला जो प्रयोजन है वह है व्यवहार ज्ञान प्राप्त करने के लिए। मनुष्य इस संसार में रहता है तो उसे व्यवहार का ज्ञान हो जाता है और प्राप्त हुआ ज्ञान वह फिर साहित्य के माध्यम से अभिव्यक्त करता है और ऐसे ज्ञान को वह संसार के सामने रखता है। तो ऐसे समय यहाँ जो काव्य प्रयोजन है वह दो दृष्टिकोण से या दिखाई देता है, कवि की दृष्टि से और पाठक की दृष्टि से। कवि का जो काव्य सृजन है वह काव्य सृजन यहाँ सभी प्रकार का ज्ञान प्राप्त करना उसे आवश्यक हो जाता है। कवि प्राप्त किया हुआ ज्ञान काव्य में या साहित्य में व्यक्त करता है और उस ज्ञान को पढ़कर पाठक ज्ञान अर्जित करता है। इसलिए ग्रंथों को गुरु कहा जाता है। यानी साहित्य साहित्य पढ़कर किसी को जो ज्ञान होता है, जीवन का अनुभव मिलता है, जीवन के लिए उपदेश मिलता है। जैसे अनेक महात्मा हैं, अनेक महात्माओं ने यहाँ प्राचीन काल से लेकर अब तक का जो साहित्य है वो साहित्य पढ़कर उन्हें जो उपदेश मिले हैं, उन्हें जो प्रेरणा मिली है, वो उन लोगों के यहाँ कार्य के पीछे ये महान साहित्य का आधार है। इसलिए कभी-कभी साहित्य को या ग्रंथों को गुरु कहा जाता है। ऐसे गुरु या ग्रंथ हमें हमेशा जीवन के लिए प्रेरणा देते हैं, जीवन को सुखी बनाने का संदेश देते हैं। तो इस तरह यह कवि और पाठक दोनों की दृष्टि से व्यवहार ज्ञान का जो प्रयोजन है वो महत्वपूर्ण है। तो इस प्रयोजन के साथ अगला जो प्रयोजन है वह है अमंगल निवृत्ति या अमंगल से रक्षा करने के लिए। मनुष्य संसार में जब रहता है ऐसे समय उसे अनेक दुखों का, कष्टों का सामना करना होता है। उस समय उसे यहाँ जीवन में कई समस्याओं का भी संघर्ष करना पड़ता है। यह काव्य का जो प्रयोजन है वह कवि की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, कवि की दृष्टि से महत्वपूर्ण माना गया है। तो ऐसे समय यहाँ साहित्यिक इतिहास में इस प्रकार के असंख्य उदाहरण हमें मिलते हैं कि विघ्न, मुसीबत, संकट समाप्ति के लिए यहाँ कभी कभी प्रार्थना की जाती हैं, ईश्वर से प्रार्थना की जाती हैं। इसी प्रकार प्राचीन काल से लेकर अब तक जो रचना लिखी जाती है, उसके पहले यहाँ जो स्तुति है, ईश्वर की स्तुति की जाती है, ईश्वर की प्रार्थना की जाती है, आज हम उसे समर्पण कहते हैं। आज जो कोई पुस्तक लिखी जाती है, पहले पृष्ठ पर लिखने वाला जो लेखक है, वह किसी को रचना समर्पित करता है। कोई अपने परिवार के सदस्यों को करता है, कोई किसी लेखक को करता है, कोई किसी अन्य बड़े व्यक्ति को वह समर्पित कर देता है। लेकिन प्राचीन काल में या ईश्वर की स्तुति की जाती थी और स्तुति के माध्यम से कभी कभी ईश्वर को भी वह समर्पित रचना होती थी। तो उस दृष्टि से यहाँ सबसे पहले विघ्न समाप्ति के लिए मनुष्य किसी न किसी देवता की वंदना करता है। देवी देवताओं की प्रार्थना करना इस प्रकार का प्रयोजन है। ये किसके लिए है कि जो जीवन में संकट है, जीवन में समस्याएँ हैं, जीवन में मुसीबतें हैं, उन्हें दूर करने के लिए, उनके निवारण के लिए, ये कभी कभी शारीरिक जो दुख हैं उसके निवारण के लिए भी कभी काव्य का यह वर्णन करता है, साहित्य का वर्णन करता है। यहाँ आप लोगों को मालूम है, हिंदी साहित्य में कवि तुलसीदास ने हनुमान बाहु की जो रचना है, अपनी बाहु पीड़ा के निवारण के लिए लिखी थी। आज भी हम जब हनुमान मंदिर जाते हैं तो तुलसीदास द्वारा लिखित जो हनुमान चालीसा है वो पढ़ते हैं। वो किस लिए है कि वह ईश्वर के प्रार्थना करते हैं, अपने जो दुख हैं उन दुखों का, समस्याओं का निवारण हो, इसलिए मंदिरों में कुछ लोग जाकर इस तरह वह राम रक्षा हो या अन्य हनुमान चालीसा हो वह पढ़ते हैं। लेकिन स्वयं तुलसीदास ने हनुमान बाहुक यह रचना लिखी थी और अपने जो बाहुओं की पीड़ा है वो पीड़ा दूर करने की प्रार्थना की थी। तो कभी अपने दुखों को, अपने रोगों को दूर करने के लिए जब काव्य लिखता है, तब वह अमंगल से रक्षा करने के लिए काव्य का प्रयोजन माना जाता है। इसी प्रकार समाज के कल्याण के लिए, देश के कल्याण के लिए या विश्व कल्याण के लिए भी कभी कभी रचना लिखी जाती है। ऐसी अनंत रचनाएं हैं कि वह समाज कल्याण के लिए लिखी गई हैं, देश कल्याण के लिए लिखी गई हैं या विश्व कल्याण के लिए लिखी गई हैं। जैसे संसार में महामारी आती है तो वो महामारियों को लेकर यहाँ विश्व स्तर पर रचना लिखी जाती है। उसी तरह समाज में कुछ समस्याएं हैं, समाज में कुछ अनिष्ट प्रथाएं हैं, उन प्रथाओं को दूर करने के लिए भी रचना लिखी जाती हैं। उस समय वह यहाँ अमंगल जो है, यानी कुछ उससे अमंगल होने वाला है, उस अमंगल से निवारण के लिए, उससे दूर करने के लिए या उसकी निवृत्ति के लिए इस प्रकार की रचनाएं लिखी जाती हैं। उसे अमंगल से रक्षा करना या अमंगल से निवृत्ति के लिए यह कहा जाता है। इसी को कुछ लोग मोक्ष भी कहते हैं, यानी मोक्ष प्राप्ति के लिए भी यह रचना लिखी जाती है। जैसे जीवन में जीवन की अंतिम अवस्था में जब कवि हो, साहित्यकार हो, तो वह जीवन में मोक्ष चाहता है, अपने जीवन में जो समस्या है उस समस्या से मुक्ति चाहता है और इस मुक्ति के लिए वह रचना करता है, मोक्ष प्राप्ति के लिए रचना करता है। इस तरह भी इस प्रयोजन को माना जाता है। अगला प्रयोजन है काव्य का प्रयोजन आनंद प्राप्ति के लिए, यानी आनंद प्राप्ति के लिए भी काव्य लिखा जाता है, क्योंकि मनुष्य का मुख्य प्रयोजन मनोरंजन है या मनोरंजन होना चाहिए, उन्हें आनंद मिलना चाहिए। इस दृष्टि से काव्य का अगला जो प्रयोजन है आनंद प्राप्ति के लिए। इसमें कोई संदेश नहीं कि कवि काव्य लिखकर आनंद प्राप्त करता है और पाठक उसे पढ़कर अपना मन बहलाता है। शांति के समय कवि कल्पनाएं, शांति के समय कवि कल्पनाएं शब्दों में आकार लेती है। उन कल्पनाओं का सृजन करके कवि को आनंद प्राप्त होता है। तो साहित्य का अध्ययन करने वाले पाठकों को, आलोचकों को, समीक्षकों को आनंद प्राप्त होता है। इस तरह साहित्य का ये जो प्रयोजन है वो आनंद प्राप्ति के लिए है। आप लोग जानते हैं कि साहित्य पढ़कर हमें आनंद मिलता है और यह आनंद या मनोरंजन, जैसे मनुष्य की रोटी, कपड़ा और मकान की जो समस्या है या आवश्यकता है वह पूर्ण हो जाए तो मनुष्य मनोरंजन चाहता है, आनंद चाहता है और ऐसे आनंद के लिए वह यहाँ मनोरंजन साहित्य के माध्यम से करता है। आज हमारे सामने अनेक माध्यम उपलब्ध हैं और उन माध्यमों का सहारा लेकर मनुष्य जीवन में आनंद प्राप्त करता है और उसमें सबसे महत्वपूर्ण माध्यम आज तुम लोगों के हाथों में है, वह है एंड्रॉयड मोबाइल। इस एंड्रॉयड मोबाइल के माध्यम से पूरी दुनिया की जो बातें हैं वह आ जाती हैं और उन बातों से आप लोग आनंद प्राप्त करते हैं। इसी प्रकार यहाँ साहित्यकार कोई रचना लिखकर उन्हें आनंद मिलता है कि, कि मैंने समाज के लिए लिखा है, मैंने स्वयं के लिए लिखा है और इससे वह जब दूसरों को आनंद देता है उसे भी अपने आप आनंद मिल जाता है। इस तरह काव्य का जो प्रयोजन है वो आनंद प्राप्ति के लिए होता है। अगला काव्य का प्रयोजन है वह है छठवां प्रयोजन, कांता सम्मित उपदेश देने के लिए। तो काव्य का ये जो प्रयोजन है यह कांता सम्मित, कांता का मतलब यहाँ पत्नी है, तो कांता समेत उपदेश देने के लिए ये जो प्रयोजन है तो यह इस प्रयोजन के माध्यम से एक प्रकार से साहित्य हमें उपदेश देता है। साहित्य हमारे जीवन की जो समस्याएं हैं उन समस्याओं को दूर करने का प्रयास करता है। तो यहाँ कोई भी मनुष्य के उद्देश्य को वह पूरा समझता है, परंतु काव्य का उपदेश किसी रोग की औषधि के समान होता है। वह काव्य के उपदेश यहाँ कभी कभी जीवन के दुख हल्के करते हैं कभी कभी जीवन के लिए सहायता करते हैं, एक प्रकार से सहयोग करते हैं और ऐसे सहयोग देने का या हित करने का कार्य साहित्य करता है। जीवन में कोई समस्या आ गई है और समस्याओं से दूर ले जाने का कार्य मनुष्य को दुखों को दूर कर ले जाने का कार्य यहाँ साहित्य करता है। इसलिए हमें यहाँ उपदेश देने की तीन पद्धतियाँ दिखाई देती हैं। एक पद्धति है ईश्वर की पद्धति। ईश्वर की आज्ञा मनुष्य को माननी पड़ती है। यह आज्ञा राज आज्ञा के समान होती है। यानी धर्म प्रधान समाज में मनुष्य यहाँ धर्म के जो उपदेश हैं, धर्म के जो नियम हैं, उसे मानता है। जैसे एक विद्वान ने कहा है कि आज सड़क पर चलने वाला जो मनुष्य है, वह मनुष्य जो कानून बनाए गए, हमारे संविधान में कानून बनाए गए हैं, उन कानूनों का निर्वाह इतना नहीं करता है, लेकिन वही मनुष्य अपने धर्म के माध्यम से मंदिर में जाता है और मंदिर में जो नियम है कि जूते मंदिर के बाहर निकालने हैं तो वह मंदिर के बाहर जूते निकाल कर मंदिर में प्रवेश करता है तो वह धर्म का नियम मान लेता है। एक प्रकार से ये ईश्वर की पद्धति है या ईश्वर की आज्ञा है और उस आज्ञा को मनुष्य को मानना पड़ता है, इसी को ही राजाज्ञा कहा गया है। तो यह पद्धति, यह उपदेश यहाँ सब यहाँ स्वीकार करते हैं। अगली पद्धति है मित्र की पद्धति। मित्र के समान दूसरा कोई जो जीवन का आधार है वह नहीं हो सकता है। मित्र या मित्रता एक सबसे महत्वपूर्ण जीवन के लिए आधार है। मित्र जब हमें उपदेश देता है तब असंख्य उदाहरण देकर हमें समझाता है। वह एक शिक्षक के समान होता है। जो शिक्षक हमें ज्ञान देते हैं उस उसी प्रकार या मित्र भी अनेक प्रकार के अनुभव हमें देते हैं और जिन्हें मित्र होते हैं उनके जीवन में समस्याएं कम होती है, यह भी कुछ लोग अनुभव करते हैं। तो इस तरह यहाँ किसी शिक्षक के समान उपदेश देने का काम या मित्र की पद्धति कहलाती है, क्योंकि एक दूसरे को अच्छी तरह समझते हैं और एक दूसरे के मन को या विचारों को मानकर यहाँ अपने जो समस्या है, अपने जो कुछ कार्य हैं, उन कार्यों को और सुलभ बनाने का कार्य इस पद्धति से होता है। तीसरी पद्धति है पत्नी की पद्धति। पत्नी अपने पति को बहुत कोमल भाषा में समझाती है। पत्नी की जो भाषा होती है, पत्नी का जो व्यवहार होता है वो कोमल होता है और कोमल शब्दों में अपने पति को समझाने का प्रयास करती है तो उसके जीवन में जो समस्या है, उसके जीवन में कुछ आ, संकट है, ऐसे समय पत्नी साथ देती है। तो उसी प्रकार साहित्यकार भी अपने पाठक को, अपने श्रोताओं को यहाँ पत्नी के समान उपदेश देता है, उन्हें समझाने का प्रयास करता है, उनके सामने कई उदाहरण रखता है, उनके सामने कई दृष्टांत रखता है। तो यह कवि की पद्धति भी पत्नी की पद्धति कहलाती है। इसी पद्धति को कवि की पद्धति या पत्नी की पद्धति कहते हैं। तो इस इसे कहते हैं कांता सम्मित उपदेश तो इस कांता समेत उपदेश के माध्यम से यहाँ काव्य का ये प्रयोजन हमें समझ में आता है। इस तरह आचार्य मम्मट ने काव्य के जो प्रयोजन हैं, कवि और पाठक की दृष्टि से यहाँ दिए हैं। कवि की दृष्टि से यश प्राप्ति प्रमुख है तो धन की प्राप्ति गौण है। लोक मंगल प्रमुख है तो आनंद गौण है। इस प्रकार आचार्य मम्मट ने काव्य का प्रयोजन बहुत ही सूक्ष्मता से दिया है और आगे चलकर अनेक संस्कृत के आचार्य, हिंदी के विद्वान या काव्यशास्त्र में जो भी विद्वान हुए हैं, उन्होंने इन्हीं प्रयोजनों को स्वीकार किया है और इन्हीं प्रयोजनों के माध्यम से यहाँ भारतीय दृष्टि से काव्य के अच्छे मुख्य प्रयोजन माने जाते हैं और इन प्रयोजनों के आधार पर काव्य का सृजन होता है।